अस्सलाम वालेकुम और ReviewsPK में खुशामदीद। मेरा नाम अमीर है और ये है Infinix Note 7 की UNBOXING और इसका फर्स्ट लुक। दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने Infinix S5 Pro की UNBOXING और उसका रिव्यू किया था और मुझे लगा कि Infinix as a brand काफ़ी अच्छी वैल्यू डिलीवर कर रहा है मार्केट में, और अब Note 7 के साथ Infinix एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड और गेमिंग ओरिएंटेड क्राउड की तरफ जा रहा है। Infinix Note 7 के Pakistan में दो वेरिएंट्स लॉन्च होंगे, छह जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी बिल्ट इन स्टोरेज जो कि उनतीस हज़ार रुपये का होगा, जो कि आज हम अनबॉक्स भी करने लगे हैं, और चार जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी बिल्ट इन स्टोरेज जो कि सत्ताईस हज़ार रुपये का होगा। हमारा आज का डिवाइस फॉरेस्ट ग्रीन कलर में है, लेकिन ये फोन ब्लैक और ब्लू में भी दस्तयाब है और इस फोन के अंदर कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग से फीचर्स डाले गए हैं जिसमें हम वीडियो में आगे चल के बात करेंगे। हमारी आज की वीडियो में एक गिव अवे भी हो रहा है और वो हैं ये Infinix के जी टू वायरलेस स्पोर्ट्स के ईयरफोन्स, लेकिन इस पर भी हम बात करेंगे वीडियो में आगे चल के, तो ये वीडियो आप एंड तक देखिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो उस पर लाइक जरूर दे दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE कर लें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो पहले चल के बॉक्स के ऊपर लगे इस प्लास्टिक को उतारते हैं और फिर लिड को खोलते हैं। बॉक्स खोलते ही सबसे पहले आपको Infinix Note 7 का हैंडसेट दिखता है। हमारा आज का डिवाइस इस फॉरेस्ट ग्रीन कलर में है और वाकई फ़ोन दिखने में बहुत ही खूबसूरत है। हैंडसेट के स्टिकर पे इस फ़ोन के कुछ मेन स्पेसिफिकेशंस बताए गए हैं, लेकिन इसे करीब से देखने से पहले बॉक्स के बाकी कंटेंट्स देख लेते हैं। तो हैंडसेट के नीचे एक फोल्डर है जिसमें कुछ चीज़ें हैं, एक सिम इजेक्टर टूल है, एक स्क्रीन प्रोटेक्टर है जिसे आपको खुद अप्लाई करना होगा, साथ में कुछ प्रोडक्ट लिटरेचर है और एक सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस है। आगे बढ़े तो बॉक्स में एक 18 वाट की fast charging capable power brick दी गई है और साथ में एक माइक्रो यूएसबी केबल है। Infinix Note 7 की बिल्ड प्लास्टिक की है जो कि इस प्राइस रेंज में मामूल की बात है। आगे वाली तरफ गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन दी गई है, लेकिन Infinix ने यह नहीं बताया कि ये कौन सा गोरिल्ला ग्लास है। लुक्स की बात करें तो S5 Pro की तरह यहाँ भी बैक बहुत ही शाइनी बनाई गई है, लेकिन ग्रेडियंट कलर के बजाय Note 7 में ये प्रिज्म या फिर डायमंड टाइप का लुक दिया गया है और बीच में इस फोन का कैमरा एरे है जो कि सर्कल के शेप में दिया गया है। फ़ोन हाथों में उठाने में भी कंफर्टेबल है और साइज़ में बहुत ही बड़ा है, यानी कि ये फ़ोन मेरे Note 9 से भी थोड़ा बड़ा है आई वुड से कि ये कंफर्टेबली S20 Ultra territory में जा चुका है अपनी साइज़ की बदौलत। बटन प्लेसमेंट और पोर्ट्स की बात करें तो फ़ोन के राइट साइड पे इसकी वॉल्यूम कीज़ हैं, जिनके साथ इस फ़ोन का पावर बटन है, जिसमें इसका फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, जबकि लेफ्ट साइड पे इस फ़ोन का सिम स्लॉट है और नीचे वाली तरफ है फ़ोन का headphone jack, mic, micro USB port और एक स्पीकर। डिस्प्ले की बात करें तो Infinix Note 7 में 6.95 इंचेस का इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले है, जिसका रेजोल्यूशन HD यानी कि 720 बाई 1640 है और पिक्सल डेंसिटी दो सौ अट्ठावन पीपीआई है। इस प्राइस रेंज के ज़्यादातर फोन्स आपको 720p डिस्प्ले के साथ ही मिलते हैं, लेकिन इस डिस्प्ले की एक खास बात है और वो है ये होल पंच कटआउट, जो कि पिछले महीनों में बहुत ही ट्रेंड में आ चुका है। और हमने इस फीचर को एक फ्लैगशिप डिवाइस के फीचर से मिड रेंज से होता हुआ फिर लोअर मिड रेंज में आते हुए देखा है। और इस होल पंच कटआउट के अंदर है इस फोन का 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर। अगर बैक कैमरा की बात करें तो यहाँ एक क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसके अंदर एक 48 मेगापिक्सल का f1.8 एपर्चर वाला वाइड एंगल लेंस है। फिजिकली इस सेंसर की साइज 12 मेगापिक्सल की है, लेकिन ये एक प्रोसेस जिसको डीमोज़ेकिंग कहा जाता है उसे इस्तेमाल करके 48 मेगापिक्सल तक की भी इमेजेस प्रोड्यूस कर सकता है। साथ में एक 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड वीडियो कैमरा है। अगर वीडियो रिकॉर्डिंग रेजोल्यूशन की बात की जाए तो फ्रंट और बैक कैमराज दोनों maximum 1080p video recording resolution support करते हैं। तो अब बात करेंगे Infinix Note 7 के कुछ बड़े सेलिंग पॉइंट्स की, और वो हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस। तो Note 7 के अंदर MediaTek का Helio G70 processor लगाया गया है और साथ में Mali G52 GPU है और इसके अंदर फुल ड्यूल सिम सपोर्ट दिया गया है, यानी कि इसके अंदर एक डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट है और आप इस फोन के अंदर दो सिम्स और एक माइक्रो SD कार्ड सब एक साथ लगा सकेंगे। हमने इससे पहले यही प्रोसेसर Realme के C3 में देखा था और मैंने जब उसकी बेंचमार्क टेस्टिंग की तो मुझे पता चला कि G70 एक बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है और MediaTek की Helio G series basically gaming और परफॉर्मेंस ओरिएंटेड लोगों के लिए बनाई गई है। एक अगर बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर की बात की जाए तो Infinix Note 7 के अंदर ड्यूअल स्टेरियो स्पीकर्स दिए गए हैं और मैंने इन्हें ट्राई आउट भी किया है। तो एक स्पीकर यहाँ है नीचे की तरफ और एक स्पीकर ऊपर की तरफ है और मैंने कवर करके चेक भी किया तो एक्चुअली ड्यूअल स्टेरियो स्पीकर्स हैं। लेकिन इस स्पीकर्स की क्वालिटी के बारे में बात करूंगा इस फोन के फुल रिव्यू में। मेरे लिए डेफिनेटली पहली बार है कि मैंने अट्ठाईस हजार रुपए की प्राइस रेंज में ड्यूअल स्टेरियो स्पीकर्स किसी भी फोन में देखे हों। अगर इंटरफेस की बात करें तो Infinix Note 7 out of the box Android 10.0 के साथ आता है और इसके ऊपर Infinix की अपनी XOS 6.0 लगी हुई है। अब इधर एक बात नोट करने की है कि इस इंटरफेस के अंदर कुछ आपको ब्लोटवेयर भी मिलेगा और कुछ एड्स भी मिलेंगी, लेकिन मैंने Infinix S5 Pro के रिव्यू में बताया है कि कैसे उन एड्स को बंद किया जा सकता है। आ, तो वो अगर आप वीडियो देख लें तो आपको पता चल जाएगा कैसे होता है। तो ये भी कोई आ, बड़ा नेगेटिव नहीं है, आप इसको स्विच ऑफ कर सकते हैं। लेकिन जहां बात हो रही है स्पेसिफिकेशंस की तो वहीं बात करेंगे इस फोन के एक और भी बड़े प्लस पॉइंट की, और वो है इसका बैटरी और चार्जिंग सेटअप। Infinix Note 7 के अंदर एक बड़ी 5000 मिली एम्प आवर की बैटरी लगाई गई है और साथ ही साथ ये फ़ोन 18 वाट की fast charging के साथ आता है। और ये जो कॉम्बिनेशन है ये बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है, खासकर अट्ठाईस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में। अगर आप बड़ी बैटरी, fast charging और इसके साथ मिला दें सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले, तो ये एक बहुत ही पावरफुल कॉम्बिनेशन बन जाता है, क्योंकि सेवन ट्वेंटी पी डिस्प्ले बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम नहीं करता, जिसकी वजह से बैटरी लाइफ बहुत ही ज़बरदस्त निकल के आती है। I would not be surprised अगर इस फ़ोन की बैटरी लाइफ डेढ़ से दो दिन या उससे भी ज़्यादा हो, लेकिन इसे भी हम टेस्ट करेंगे इस फोन के फुल रिव्यू के लिए। फिलहाल मैं इतना ज़रूर कह सकता हूं कि MediaTek Helio G seventy processor, पाँच हज़ार मिली एम्प आवर की बैटरी, अठारह वाट की fast charging, dual stereo speakers और एक बड़े डिस्प्ले के साथ Infinix Note 7 का बहुत अच्छा चांस है कि वो इस प्राइस रेंज का गेमिंग और परफॉर्मेंस किंग बन जाए। लेकिन इसे हम टेस्ट आउट करेंगे इस फोन के फुल रिव्यू में। और अगर आप बात करें हमारे गिव अवे की, तो गिव अवे में हिस्सा लेना बहुत ही आसान है। आप सिर्फ चैनल को SUBSCRIBE कर लें और इस वीडियो पे एक लाइक छोड़ दें और एक कमेंट छोड़ दें, और फिर मैं कमेंट्स में से एक विनर सेलेक्ट करके चैनल पे अनाउंस कर दूंगा। अगर आप इन डेप्थ एनालिसिस देखना चाहते हैं तो हमारा फुल रिव्यू जरूर देखिएगा। आपके Infinix Note 7 के बारे में क्या ख्याल आते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।